सुमवार को दिल्ली में हुई एक घंटे की बारिश ने पॉलिशन को धो कर दिया महस दस घंटे के अंदर दिल्ली का एर क्वालिटी इंडेक्स यानि की AQI लेवल 100 अंकों तक लड़ गया सुमवार सुबर तक जिस 500 अंक्यों तक पहुंचे AQI ने लोगों की नाक में दम कर रखा था वही AQI रात होते होते बारिश की वज़स से 400 पर आ गया उधर बारिश के बाद दिल्ली में सर्दी ने भी रंग दिखाना शुरू कर दिया है मंगलवार को दिल्ली वालों की सुबह 15 डिग्री सेल्सियस तापान के साथ हुई केंद्री प्रोदूशन नियंतरन बोर्ड के आंकडों के मताबिक आनंद विहार में AQI 374, आरके पुरम में 370 जबकि पंजाबी बाग की बात करें तो यहां 390 और ITO में 400 के आसपास रहा मौसम के जान करू कि माने तो अगले कुछ दिनों में दिल्ली NCR में प्रोदूशन का स्तर और कम होगा लेकिन इसके साथ ही राजधानी में थंड बढ़ने के साथ ही कोहरा भी चाने लगेगा वैग्यानिकों ने बताया कि दिल्ली NCR में ये बारिश पश्ची में विक्षोब यानि कि वेस्टन डिस्टर्बेंस की वज़े से हुई पालम में सबसे ज़्यादा 1.8 मिलिमीटर और आया नगर में 0.6 मिलिमीटर बारिश दर्श की गई इससे न सिर्फ प्रोदूशन में राहत मिली बलकी दिन के पारे में भी जोरदार गिरावाट हुई इस बारिश के बाद दिल्ली में बुधवार से थंड और बड़ेगी भारती मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिकों की माने तो दिसंबर शुरू होते होते दिल्ली का तापमान 10 डिग्री के भी नीचे आ सकता है तापमान की बात करें तो दिल्ली में दिन का पारा 24.2 डिग्री सेलसियस कम रहा जबकि न्यूंतम तापमान यानि की रात का पारा 13.4 डिग्री सेलसियस रहा है जो पारा अलागर मंगलवार को दिल्ली का मौसम साफ रहेगा कुछ इलाकों में बादल चाहे रह सकते हैं मंगर बारिश के आसार न के बराबर है उधर इस बीच दिली में मॉर्णिंग वाक पर निकले लोगों ने भी प्रोदूशन का लेवल कम होने से के बाद राहत की सास ली सुनिये लोगों ने क्या कहा पहले निकलते थे उससे सास लेने में दिक्कित होती थी जो बारिश पड़ी है न उससे बहुत राहत मिली है देखो कुछ राहत मिलनी चाहिए पर अभी तो मुझे लगता नहीं है बिकाज अभी इस भी स्मॉक दिखता है आज घूमने का आनन्द आएगा असली क्योंकि आज मौसम भी बहुत अच्छा हुआ बारिश की वज़े से बहुत कुछ मौसम साफ हो गया लेकिन ऐसा है जैसे पहाडों का मौसम हो रखा भी बहुत अच्छा मैसूस वरा है आज